नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe and blogs में स्वागत करती हूँ। तो जो साल की पहली एकादशी है, पौष पुत्रदा एकादशी का व्रत करने से संतान की प्राप्ति और कुछ ऐसे उपाय हैं जिनको दूर करने से से होती है हमारी सारी परेशानियाँ दूर। तो जो इस बार पुत्रदा एकादशी हिंदू धर्म में एकादशी के व्रत को सबसे विशेष महत्व दिया गया है और नए साल की पहली एकादशी तेरह जनवरी के दिन पड़ रही है। तेरह जनवरी को पौष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी इसे पुत्रदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा उपासना की जाती है। मान्यता है कि इस दिन व्रत रखने से दंपति को संतान की प्राप्ति होती है, इसीलिए संतान प्राप्ति की कामना करने से साधकों को पौष पुत्रादि एकादशी का व्रत अवश्य रखना चाहिए। अब पुत्रदा एकादशी इस बार की तिथि 12 जनवरी शाम को चार बजकर उनपचास मिनट पर शुरू होकर 13 जनवरी शाम सात बजकर बत्तीस मिनट पर समाप्त होगी। व्रती को जो भी व्रत रखने वाले उनको 13 जनवरी को किसी के किसी भी समय भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा की जा सकती है और जीवन में सुख सम, शांति समृद्धि और संतान सुख पाने के लिए पुत्रदा एकादशी के दिन कुछ ऐसे उपाय हैं जिनको जरूर करना है। तो आइए हम जानते हैं। तो सबसे पहले तो घर में किसी व्यक्ति या पुत्र के बीमार होने पर पुत्रदा एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु मंदिर जाकर गेहूं या चावल चढ़ाएं। इससे आपके इस अन्न को मंदिर में उपस्थित ब्राह्मण या मंदिर परिसर में उपस्थित लोगों को दान करें। ऐसा करने से घर में मौजूद परेशानियों का अंत होता है। किसी पुरानी समस्या से लगातार लड़ रहे हैं तो कोई हल नहीं निकल रहा है तो एकादशी के दिन संध्या काल में पीपल वृक्ष की पूजा और आरती करें। ऐसा करने से सालों पुरानी समस्या से निजात मिलेगा। आर्थिक समस्या से जूझने की स्थिति में एकादशी के दिन तुलसी जी के पौधे की जड़ में शुद्ध घी का दिया जलाएं और तुलसी जी की आरती करें। ऐसा करने से घर में सुख, शांति और समृद्धि का आगमन भी होता है। संतान प्राप्ति के लिए पुत्रदा एकादशी के दिन वैवाहिक दंपति भगवान श्री कृष्ण की पूजा उपासना करें और श्री कृष्ण को लड्डू अर्पित करें। इतना ही नहीं, तुलसी युक्त पंचामृत से भगवान भगवान को स्नान कराएं। पूजा आरती करने के बाद भगवान से संतान प्राप्ति की कामना करें। पुत्रदा एकादशी के दिन स्नान ध्यान से निवृत्त होकर पीले वस्त्र धारण करें और भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा पीले फल, फूल, धूप, दीप, अक्षत और पान सुपारी आदि से करें। ये थी खास जानकारी आपके लिए कि पुत्रदा एकादशी के दिन कुछ ऐसे उपाय करने से आपके घर में चल रही परेशानियों को दूर किया जा सकता है। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा।